वक्त की बड़ी खबर सोमालिया से जुड़ी हुई है जहां छे क्रू मेंबर समेत 15 हिंदुस्तानियों का कामियाब रेस्क्यू किया गया है इंडिया नेवी का ओपरेशन एमवी लीला कामियाब हुआ है अगवा जहाद से महपूस निकाले गए है सभी हिंदुस्तानी 15 हिंदुस्तानियों समेत जहाद क्रू मेंबर महपूस है नेवी ने इस बात का भी जिक्र किया है मार्कुस कमांडों के डर से जहाद छोड़कर भागे समुंदरी लुटे रे जिसमें सोमाले के तटपार नेवी का ओपरेशन कामियाब हुआ है ये बड़ी खबर आपको बता रही है राहत भरी ये खबर जहाद सोमालिया से जुड़ी हुई है छे क्रू मेंबर समेत 15 हिंदुस्तानियों का कामियाब रेस्क्यू कर लिया गया इंडिया नेवी के ओपरेशन एमवी निला के जरिये ये एक ओपरेशन कामियाब हुआ है अगवा जहाद से तमाम लोगों को महफूज निकाल लिया गया है सभी हिंदुस्तानी पंदरा हिंदुस्तानियों समेत जहाद के क्रू मेंबर की महफूज है मार्कोस कमांडों के डर से जहाद छोड़कर समुंदरी लुटेरे भाग गए है सोमालिया के तटपा नेवी का ये ओपरेशन बेहद कामियाब हुआ है ये बड़ी खबर रहा तो भड़ी खबर जहाद समुंदरी लुटेरों से पंदरा हिंदुस्तानियों को आज़ाद कराए गया है उन्हें का रिस्क्यू किया गया है इंडियन नेवी के जरीया उपरेशन एमवी लीला जो की कामियाब हो चुका है अकवर जहाद से महफूस निकाल लिए गए है सभी यहाँ हिंदुस्तानी पंदरा हिंदुस्तानियों समेथ जहाद क्रू मेंबर भी महफूस है वाज़े रही कि मार्कोस कमांडो के डर से यहाँ समुंदरी लुटेरे जहाँ सको छोड़कर भाग खड़े हुए है और सोमालिया के तट पर नेवी ने इस उपरेशन में कामियाबी हासिल की है तो उको बता दे कि जहाँ यह फिकर का 22 बना हुआ था कि किसी तरीके से या 6 क्रू मेंबर समेत 15 हिंदुस्तानियों को रेस्क्यू करना है उन्हें समुंदरी लुटेरों से आज़ाद कराना है और अब नेवी का ओपरेशन इंडिया नेवी का यह ओपरेशन M.V. लीला बेहत खामियाब साबित हुआ जहां अगवा जहासे तमाम लोगों को महफूस निकाल लिया गया सबी हिंदुस्तानियों को महफूस निकाल लिया गया 15 हिंदुस्तानियों समेत जहास के क्रू मेंबर भी पूरी तरह से महफूस है